नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में realme 12 Pro Plus 5G vs POCO F6 5G का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो 12 Pro Plus 5G में 6.36 इंच जबकि F6 5G में 6.32 इंच की लेंथ मिलती है, जो कि 12 Pro Plus 5G से कम है। विड्थ की बात करें तो 12 Pro Plus 5G में 2.91 इंच जबकि F6 5G में 2.93 इंच की विड्थ मिलती है, जो कि सेम जैसी ही है। बात करें थिकनेस की तो 12 Pro Plus 5G में 0.34 इंच जबकि F6 5G में 0.31 इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो 12 Pro Plus 5G में 196 ग्राम्स जबकि F6 5G में 179 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है। चलिए अब हम डिस्प्ले की तुलना करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही AMOLED की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो 12 Pro Plus 5G में 20.1:9 जबकि F6 5G में 20:9 मिलता है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो 12 Pro Plus 5G में 6.7 इंचेस जबकि F6 5G में 6.67 इंचेस मिलती है। Display resolution 12 Pro Plus 5G में 1080x2412px FHD+ और F6 5G में 1220x2712px FHD+ मिलता है। Screen to body ratio 12 Pro Plus 5G में 90.68% जबकि F6 5G में 89.95% मिलता है। बात करें PPI density की तो 12 Pro Plus 5G में 394 पिक्सेल प्रति इंच जबकि F6 5G में 446 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि मोबाइल फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो 12 Pro Plus 5G में 3 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में पेरिस्कोप कैमरा देखने को मिलता है। और F6 5G की बात करें तो इसमें 2 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा देखने को मिलता है।
बात करें वीडियो कैमरा की तो 12 Pro Plus 5G में 14 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और F6 5G की बात करें तो उसमें 20 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो 12 Pro Plus 5G में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि 4 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और F6 5G में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें 6 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम CPU, GPU और RAM की जानकारी देखेंगे। हार्डवेयर में सबसे पहले CPU, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। GPU की बात करें तो 12 Pro Plus 5G में Adreno 710 जबकि F6 5G में Adreno 735 मिलता है। चिपसेट की बात करें तो 12 Pro Plus 5G में Qualcomm Snapdragon 7 Gen 2 और F6 5G में Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 मिलता है। बात करें RAM की तो 12 Pro Plus 5G में 2 ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें 8 GB 12 GB की रैम मिलती है, जबकि F6 5G में 1 ही ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें 12 GB RAM मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो 12 Pro Plus 5G में 2 विकल्प देखने को मिलता है, जिसमें 128 GB 256 GB की स्टोरेज मिलती है, जबकि F6 5G में एक ही विकल्प देखने को मिलता है, जिसमें 256 GB storage मिल जाती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी दोनों फ़ोन में नहीं है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में Android V14 देखने को मिलती है। बैटरी की बात करें तो दोनों फ़ोन में 5000 mAh देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो 12 Pro Plus 5G में 3 कलर्स जबकि F6 5G में 2 कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो 12 Pro Plus 5G में 3 वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जिसमें कि 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 21,999 रुपीज़, 8 GB RAM 256 GB storage के साथ 30,500 रुपीज़, 12 GB RAM 256 GB storage के साथ 24,999 रुपीज़ में मिलता है। और बात करें F6 5G की तो उसमें एक ही वेरिएंट मिलता है, जो कि 12 GB RAM 256 GB storage के साथ 31,999 रुपीज़ में मिलता है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो realme 12 Pro Plus 5G में 8 फ़ायदे और 6 नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें POCO F6 5G की तो उसमें 8 फ़ायदे और 5 नुकसान देखने को मिलता है।
फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है, मेन कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में F6 5G आगे है। दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Vivo Y200e 5G है, दूसरा Oppo F25 Pro 5G है, तीसरा Tecno Camon 30 5G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Nothing Phone 2a 5G है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। प्रिय दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।